हाँ जी तो नमस्कार सबी दोस्तों को आज फिर से स्वागत आपका हमारे यूट्यूब चैनल मेडी वीक में तो दोस्तों मेरा नाम है रोहित आज हम दोस्तों चर्चा करेंगे Glycan 60 XR Tablet के बारे में जिसमें दोस्तों Salt Container है वो है Glycoside Extend Release Tablet 60 Mg और यह दोस्तों Discovery Mankind दोरा बनाई जाती है और यह दोस्तों इसके MRP की बात की जाती है इसका MRP है दोस्तों यह आपके सामने 73 रुपीज इसका MRP है 73.23 रुपे करीब दोस्तों इसका MRP है और दोस्तों वीडियो शुरू करने से वाले ज़ले ज़ले ज़े वीडियो को लाइक कर लिजे और चानल को जूँ सब्सक्राइब कर लिजे तो अब दोस्तों बात करते हैं कि यह किस कंपनी दोरा marketed की जाती है तो दोस्तों वो है Discovery Mankind अगर दोस्तों इसमें composition की बात की जाती है तो इसमें glycolazide है वो है दोस्तों 60 mg ठीक है Glycan 60XR Tabler दोस्तों एक दवा है जिसका इसमाद दोस्तों वेसकों में Type 2 Diabetes Mellitus के इलाज के लिए किया जाता है यह दोस्तों दवा ऐसी है दोस्तों की जो diabetes के मरीजों में blood sugar नियंतरित करना में मदद करती है यह दोस्तों किड़ने की शक्ती और अंधेपन जैसे diabetes की घंबीर समस्चाओं को रोकने में मदद करती है Glycan 60X-Ratival दोस्तों अकेले या इन्ने दवाँ के साथ लेने की सलाथ दी जा सकती है दोस्तों इसे बोजन के साथ लिया जाना चाहिए अधिक्तम लाप राप्त करने के लिए इसे दोस्तों हर रोजे एक नेमित रूप से एक समय पर लें आपका डॉक्टर तैय करेगा कि आपके लिए कौन से खुराग सबसे अच्छी है और यह समय समय पर इसके प्रभाव के अनुसार बदली जा सकती है अगर आप दोस्तों अच्छा महसूस कर रहे है या आपके बलड शुकर का अस्तर मियंतित है तो भी इस दवा का सेवन करते हैं अगर आप इसे डॉक्टर से प्रामर्श किये बिना लेना बंद करते हैं तो आपके बलड शुकर का स्तर है वो बढ़ सकता है और आपको किड़नी का नुकसान अंदापन नसों से समधी समझते हैं और अंगों की खोने का जोकिम रहता है याद रखें कि यह दवा दोस्तों इलाज के वले खिस्सा है जिसमें दोस्तों आपके डॉक्टर द्वारत दी गए इसलाग अनुसार स्वास्त आहर और नियमित वयायाम भी शामिल होना चाहिए आपके जीवन शाली दोस्तों डाइबटिस को नियंतरित करने में एक बड़ी भूमी का निभाती है अब दोस्तों बात करते हैं इस टेवलेड के साइड इफेक्ट्स के बारे में Side effects के बारे में बात कियाए दोस्तों इस दवा को लेने से के आम side effects वो है दोस्तों अपच्च और पेड़ हराब होना इससे दोस्तो ब्लड ग्लुकोस का स्थर भी कम हो सकता है उसनक्षित करें कि आपको लो ब्लड ग्लुकोस लेवल के लक्षनों जैसे कि पसीना आना चक्कर आना सरदर दोर कम कभी गो पहचानते हैं और दोस्तो इससे निपटना जानते हैं इसके दोस्तों रोकताम के लिए हमेशा नियमित रूप से बोजन करना और गुलुकोस का तेजी से कम काम करने वाला स्थरोच जैसे कि शुगर वाले खाते पदार तो या फलों का जूस अपने साथ रखना जुरूरी है शिराप फिनिस दोस्तों आपका ब्लड शुगर लेवल में इस तरह में कमी का जोखिम भी बढ़ सकता है और इसलिए इससे बचना चाहिए इस दवासे दोस्तों कुछ लोगों का वजन भी बढ़ सकता है और दोस्तों इस टेवर्ड को लेने से पहले अगर आपको कोई दिल समंदी, थाइराइड, रोग या कुछ हर्मनल बिमारियां थी तो आपने डॉक्टर को जुरूर बताएं यह दोस्तों उप्यूक्त नहीं हो सकती है गरवत्ती या स्तनपन कराने वाली महिलाओं को इसे लेने से पहले डॉक्टर से भी प्रामर्श करना चाहिए आपके ब्लड ग्रूकोस, ब्लड शूगर लेवल के नियमित रूप से जांच होनी चाहिए और आपके डॉक्टर आपके ब्लड सेल काउंट को और लीवर फंक्शन की निगरानी के लिए ब्लड टेस्ट भी की सलावी दे सकते हैं तो दोस्तों वीडियो को जल्दी से लाइक कर लिए बीच में चानल को जुरूर सब्सक्राब कर लिए तो और शेयर भी कर दीजिए वीडियो को आपको आगर आपको जानकार यह अच्छी लग रही है तो अब दोस्तों बात करते हैं गलाइककन 60 एक्सा टेव़निट के लाब के बारे में लाब दोस्तों इसका मुख्य लाब एक ही है वो है रयक Q1 लियो करने के लिए आम तोर पर दोस्तों इसे दिन में एक बार लिया जाता है निर्दायत दाविदी तक इसका सेवन जारी रखना बहुत जुरूरी है ब्लड ग्लूकोस के लेवल को कम करना डाइबडिस को नियंतृत करने का प्रमू किसा है अगर आप इन स्थोरों को नियंतृत कर सकते हैं तो आप में डाइबडिस के खारण होने वाली गंबीर जटिलता हूं जैसे किड़नी का नुकसान, आखों में नुकसान, तंत्रे का संबंदी समस्य है और हाथ परों का नुकसान आदी जैसे जोखिमों के संभावना कम हो जाएंगी उचित अहार और वैयाम के साथ इस दवा का नियमेद सेवन आपको स्वस्त और समझने जिवन जिने में मदद करेगा अब दोस्तों बात करते हैं कि यह टेबलिट है हमारे बोड़ी में किस प्रकार काम करती है अब दोस्तों इस दवा की खुराक और अनुपान के विदी के लिए अपने डॉक्टर से शला लें इसे साबुत निकलने इसे चवाएं कुछ लें या तोड़े नहीं गलाइकन 60 एकसार टेबलिट को दोस्तों भूजन के साथ लेना बहतर माना जाता है तो दोस्तों मैं उमीद करता हूँ आपको जानकारी अच्छी लगी होगी अगर आपको जानकारी अच्छी लगी तो विडियो बुजरू लाइक करें और चैनल को जूरू सब्सक्राइब करें दोस्तों फिर मिलते हैं एक और नहीं वीडियों साथ तब ते के लिए जय हिंद जय बालत